नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल perfect trading में। तो कल गुरुवार है, वीकली एक्सपायरी है, उसके लेवल देखेंगे, फॉल आएगा या राइज वो भी देखेंगे। जैसे कि आज अच्छा खासा फॉल आया था, जैसे कि कम कल हमने डिस्कस किया था वीडियो में, उसी हिसाब से सब लेवल अचीव हो गए, सभी टारगेट पूरे हो गए पचानवे परसेंट की एक्यूरेसी से। हालांकि कल हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी थी। तो आप अगर वो सीखना चाहते हैं तो हमारे सेटअप सीख सकते हैं, और सेटअप के लिए आपको हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और आप एप्लीकेशन पे बहुत सारे courses हैं जिनमें आप पचानवे परसेंट के एक्यूरेसी से कैसे काम किया जाता है और कैसे आपको stop loss, entry point, target सब कुछ मिलता है, वो आप पढ़ सकते हैं। और पूरा का पूरा प्राइस एक्शन के ऊपर बेस्ड है हमारे सेटअप। कोई भी false indicator M A C D, R S I जैसे हमने यूज नहीं किए जिसमें बहुत सारे लॉसेस होते हैं। ना कि कोई कैंडल पैटर्न है, M pattern, W pattern, Z pattern या फिर मॉर्निंग स्टार, इवनिंग स्टार, कौन सा भी स्टार नहीं है, सिर्फ प्राइस एक्शन है जिसके ऊपर आप अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हो पचानवे परसेंट एक्यूरेसी से। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टेलीग्राम की भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उधर भी हम कॉल अपडेट करते रहते हैं, तो उसमें से भी आप सीख सकते हैं और हमारे एक्यूरेसी चेक कर सकते हैं। टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ी हुई है, उधर ज्वाइन हो जाइए, उससे आपको एक्यूरेसी का पता चलेगा और आप कोर्स के लिए इनरोल कर सकते हो। जिनके पास भी डीमैट नहीं, नए लोग हैं, वो अपना डीमैट खोल सकते हैं। तो देखिए, कल हमने डिस्कशन किया था, अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है और नीचे चलने लगता है, बराबर फ्लैट ओपन होता है, नीचे चलने लगता है और इकतालीस हज़ार दो सौ पचास क्रॉस करता है, तो नेक्स्ट टारगेट मैंने दिया था इकतालीस हज़ार का। आप कल का वीडियो देख सकते हैं। तो देखिए, जैसे ही क्रॉस किया, ये नीचे आके देखिए पूरा का पूरा हमारा टारगेट हुआ। दूसरी चीज क्या थी कि मैंने बोला था कि जब तक पंद्रह मिनट की कैंडल क्लोज नहीं देती, देखिए पंद्रह मिनट की रेड कलर की कैंडल नीचे जब क्लोज दे दे और उसका लो अगर टूट जाए तभी आपको एंटर करना था, और तभी ये नीचे आया है, राइट। तो ऐसे लेवल बराबर हुए थे। अभी देखिए, और जो भी मैंने कल कहा था कि गैप पेंडिंग है, तो बहुत ज़्यादा चांस है कि गैप को फील करने के लिए आ सकता है। अभी देखते हैं, अभी मार्केट के ओपनिंग के ऊपर डिपेंड करता है। फ्लैट ओपन होके ऊपर अगर जा, जाने लगा तो जैसे ही ये स्विंग को क्रॉस करे, मतलब इकतालीस हज़ार दो सौ को जैसे ही क्रॉस करेगा, इकतालीस हज़ार तीन सौ तीस को, इकतालीस हज़ार तीन सौ पैंतीस को जैसे ही क्रॉस करेगा, नेक्स्ट टारगेट रहेगा इकतालीस हज़ार पाँच सौ का। फ्लैट ओपन होके ऊपर जाने लगे तो फ्लैट ओपन होके नीचे आने लगे तो जैसे ही इकतालीस हज़ार एक सौ को क्रॉस करेगा, आपका टारगेट रहेगा इकतालीस हज़ार तक ही रहेगा, क्योंकि ये अभी सपोर्ट बहुत बड़ा बना हुआ है। तो ये सपोर्ट के नीचे काम नहीं करना है, इसके नीचे लेवल अगर आएंगे तो मैं टेलीग्राम में अपडेट कर दूंगा।
तो अभी के लिए सिर्फ फ्लैट ओपनिंग का याद रखिए। अगर गैप अप ओपन होता है मार्केट तो आपको थोड़ा इग्नोर करना पड़ेगा, क्योंकि कल एक्सपायरी है तो आज डीके बहुत ज़्यादा हुआ है, नीचे आया मार्केट, ऊपर आया, जब नीचे आया तो कॉल का डीके हुआ, ऊपर गया तो पुट का डीके हुआ। तो कल मार्केट थोड़ा साइड वे रेंज रह सकता है इस साइड में अगर गैप अप खुला तो। तो forty one thousand three hundred और forty one thousand five hundred इसके बीच में ये घूम सकता है। तो कल की expiry most probably forty one thousand five hundred, देखिए forty one thousand five hundred और फोर्टी थाउजेंड नाइन हंड्रेड के बीच में ख़त्म होने के चांसेस है, अगर ये फ्लैट गैप अप अगर वगैरह खुला तो। तो इसमें आप क्या कर सकते हो, आप इसमें स्ट्रैडल बना सकते हो। तो ये कैसे कर सकते हो, स्ट्रैडल बना सकते हो। देखिए स्ट्रैडल बना सकते हो। तो स्ट्रैडल कैसे बना सकते हो कि forty one thousand five hundred का कॉल आपको शॉर्ट करना है और फोर्टी थाउजेंड नाइन हंड्रेड का पुट शॉर्ट करना है। तो इसमें दोनों का डीके होगा अगर मार्केट बीच में ही रहा तो, और आप इसका प्रॉफिट जो भी डीके होगा वो ले जा सकते हो। तो इस तरह से आपको काम करना है। अगर गैप डाउन खुलता है forty one thousand one hundred के नीचे और पहली कैंडल पंद्रह मिनट की रेड बनती है, उसका लो अगर टूट जाता है तो फिर से target forty thousand nine hundred होगा, राइट। इसके आगे नहीं जाना है, मैं बाद में अपडेट कर दूंगा। तो ये थे बैंक निफ्टी के लेवल। अभी निफ्टी के देख लेते हैं। देखिए निफ्टी सिमिलरली मैंने कहा था एग्रेसिवली आ सकता है नीचे, तो देखिए निफ्टी तो इमीडिएटली एग्रेसिवली नीचे आ गया, गैप फिल हो गया, जो मैंने टारगेट दिया था एग्जैक्ट टारगेट भी हुए हैं। अभी बहुत इजी है, यहाँ से फ्लैट खुलता है, नीचे आता है और ये स्विंग अगर चला जाता है मतलब ब्रेक हो जाता है, तो जैसे ही सत्रह सात सौ साठ के नीचे आएगा आपको सेल करना है, सत्रह छः सौ टारगेट पहला होगा, राइट। और अगर ऊपर चला जाता है तो जैसे ही ये स्विंग जाएगा सत्रह आठ सौ को बाय करना है और टारगेट रहेगा सत्रह नौ सौ तक, सौ पॉइंट का ऊपर की तरफ टारगेट रहेगा। गैप अप खुला तो थोड़ा वोलेटाइल रहेगा मार्केट, तो अवॉइड करना है। और गैप डाउन खुला तो फिर से सत्रह साठ सत्रह छः सौ साठ के अगर आसपास डायरेक्टली गैप अप खुला और या फिर सत्रह छः सौ पे गैप अप खुला तो थोड़ी रिकवरी आ सकती है, इसमें थोड़ा बच के रहना है। वो मैं लेवल में समझा दूंगा कैसे करना है और कितना टारगेट रखना है। तो फ्लैट ओपनिंग पे सबसे अच्छा ट्रेड मिल सकता है या फिर गैप डाउन ओपनिंग पे। तो चलिए अभी H D F C bank का बता देता हूँ। H D F C bank का लेवल दिखा देता हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं H D F C bank एक कंसोलिडेशन जोन में चल रहा है अभी। अगर आप देख रहे होगे तो ऊपर की तरफ भी नहीं है, नीचे की तरफ भी नहीं है। तो आपको क्या करना है, चलो वनडे में मैं बता देता हूँ तो थोड़ा समझ आएगा। देखिए वनडे में आप देख सकते हो कंटिन्यूअसली, देखिए कंटिन्यूअसली क्या है, वन टू थ्री, तीन रेड कैंडल बनी है कंटिन्यूअसली, मतलब ऊपर जा रहा था, रिट्रेसमेंट हुआ, अभी ऊपर जा रहा है। लेकिन इसके ऊपर जब तक नहीं जाता तब तक हमारा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस टूटेगा नहीं। तो लेवल क्या रहेंगे, लेवल क्या रहेगा, अगर H D F C bank flat खुलता है, फ्लैट खुल के नीचे आएगा तो जैसे ही फिफ्टीन फिफ्टीन आएगा आपको सेल करना है। फिफ्टीन फिफ्टीन पे टारगेट होगा फिफ्टीन टेन, फिफ्टीन टेन का टारगेट होगा, मतलब पाँच पॉइंट का टारगेट और फिफ्टीन सेवनटीन का स्टॉप लॉस होगा। सिर्फ दो पॉइंट का स्टॉप लॉस है, पाँच पॉइंट का टारगेट है H D F C bank में। और ऑप्शन का लेवल दिखा देता हूँ कल के लिए। देखिए twenty second September forty one thousand two hundred put का ऑप्शन मैं दे रहा हूँ। तो पुट के ऑप्शन में क्या करना है, जैसे ही आपका फोर हंड्रेड हो जाए, जैसे ही आपका फोर हंड्रेड हो जाए, जैसे आपका फोर हंड्रेड हो जाए फोर फिफ्टी आपका टारगेट होगा। सेफ फोर ट्वेंटी भी ले सकते हैं जो भी सेफ ट्रेडर है, बिगिनर है या फिर जिनको अभी प्राइस एक्शन बताना है वो फोर ट्वेंटी में ही एग्जिट हो सकते हैं। बीस पॉइंट का प्रॉफिट लेके थ्री एटी स्टॉप लॉस होगा। Okay, stop loss three eighty, entry four hundred और जो भी आपका टारगेट होगा फोर फिफ्टी। इसी तरह से आपको कोर्स में भी पढ़ाया जाएगा कि कैसे ये निकालना है, सब कुछ आपको आ जाएगा। सिर्फ इनरोल कीजिए, पचानवे परसेंट एक्यूरेसी के सेटअप सीखिए, एक बार investment कीजिए सीखने में, लाइफ टाइम अर्न करोगे, हमारा perfect trading का वादा है। तो चलिए, सभी समझ आया होगा लेवल्स। अभी चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और और भी किसी टॉपिक पर अगर आप वीडियो चाहते हो तो आप कमेंट करके बता सकती हैं। चलिए, बाय बाय।